कानपुर शूट आउट के आरोपी विकास दूबे के एंकाउंटर में मारे जाने के बाद उसके दोस्त अमर दूबे के संबंद में हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है विकास दूबे के पिता के कई बयान हम आपको सुना रहे हैं विकास के पिता ने अपने बेटे के एंकाउंटर के बाद क्या क्या बाते कही हैं रिपोर्ट्स के जरिये हम आप तक पहुचा रहे हैं और इस खास रिपोर्ट में आपको बताएंगे विकास के दोस्त अमर दूबे के पिता संजीब दूबे के बारे में गुरुवार को विक्रुगाउं में एक पुलिस ओपरेशन के दौरान अमर दूबे के पिता संजीब जिन्दा हो उठे जबकि परिवार वालों ने सीधे तोर पर कह दिया था कि कई साल पहले ही संजीर दूबे मर चुके है अमर दूबे को विकास का दाहिना हाथ माना जाता रहा है पुलिस ने उसे हमीरपुर जिले के मौदाखा में मार गिराया एन्काउंटर के बात बिक्रु गाउ में पुलिस कर्मी पहुचे अमर की जानकारी देने तो उन्हें पता चला कि अमर का पिता अब तक जिन्दा है खबरी पुलिस को अमर के पिता के पास ले गए जहां अमर के पिता ने कई हैरान कर देने वाले खुला से की पुलिस अधिकारी ने बताया कि अमर दूबे के पिता संजीव जब अपने बेटे के मौत की खबर सुनकर अपने ठिकाने से बाहर आये तो पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया पूछताच के दौरान पता चला कि वो एक दुरगटना में बाल-बाल बच गया था लेकिन उसने अपना पैर खो दिया अमर के पिता संजीव के उपर हत्या की कोशिश, उगाही और लूट समेत 12 मामले चौबेपुर पुलिस टेशन में दर्ज हैं पुलिस अधिकारी ने कहा संजीव दूबे साथ साल पहले सड़ग दुरगटना के बाद अंडरग्राउंट हो गया परिवार वालों से ये खबर फैलाने के लिए कह दिया कि वो मर चुका है ताकि उसके विरुच चल रहे सारे आपराथिक मामले बंध हो जाएं लेकिन अब विकास दूबे और उसके एंकाउंटर ने उसके साथियों के परिवार वालों तक की जानकारी लाकर सामने रखती है SPN 9 Newsroom के रिपोर्ट